कॉलेज यूनिफॉर्म के नाम पे बच्चों से पैसे ऐंठना, प्लेसमेंट की 100% श्योरिटी देने के बावजूद भी आखिर क्यों खफा है बच्चे? आखिर क्यों कॉलेज का एडमिशन डिपार्टमेंट बच्चों का जी खट्टा कर रहा है? आखिर क्या है सच? क्या सच में इतनी फीस होने के बाद भी कॉलेज बच्चों को खुश नहीं कर पा रहा? आइए आज करते हैं एक और कॉलेज का रियलिटी चेक। दोस्तों, मैं हूं आपका अपना Karan sir from colleges18.com से। मैं आपके लिए अलग-अलग कॉलेजेस के रिव्यूज एंड डिटेल्स लेके आता हूं, ताकि अगर आप किसी कॉलेज में एडमिशन लेने का प्लान करें तो आपको मेरी इन वीडियो से पूरी तरह मदद मिल सके। सो, दोस्तों, आज मैं बात करूंगा गुरुग्राम की एक मशहूर यूनिवर्सिटी SGT University यानी Shree Guru Govind Singh Tricentenary University. जी हां, ये वही कॉलेज है जिसका अपना हॉस्पिटल भी है। बट आइए सबसे पहले देखते हैं कॉलेज की एक झलक।
Check, check it out. Check, check, check it out.
SGT University 2013 में स्टैब्लिश हुई थी। ये कॉलेज ज्यादा पुराना तो नहीं, बट हाँ, इतने कम समय में कॉलेज ने काफी अच्छी पहचान बना ली है। SGT University Haryana की एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी में से है जो दशमेश एजुकेशनल चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा बनाई गई है। आइए सबसे पहले कॉलेज की लोकेशन पे नजर डालते हैं। सो, SGT University Budhera Gurugram Badli road पे पड़ता है। ये कॉलेज इफ्को चौक मेट्रो स्टेशन से लगभग 21 किलोमीटर की दूरी पर है। मेट्रो स्टेशन से कॉलेज जाने के लिए आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करना होगा और अगर दिल्ली से कॉलेज की दूरी देखें तो वो अप्रोक्सीमेटली 40 किलोमीटर्स है। बट कॉलेज अपनी ट्रांसपोर्टेशन भी देता है जो दिल्ली से भी अवेलेबल है। आइए कॉलेज का इंफ्रा देख लेते हैं। ये कॉलेज 70 एकड़ के एरिया में बनाया गया है। क्लासरूम स्पेशियस होने के साथ साथ state of the art multimedia teaching method से इक्विप्ड भी है।
कॉलेज में एडवांस लैब है, लाइब्रेरी है, जहां करीबन साढ़े चार सौ बच्चा एक साथ बैठ के पढ़ाई कर सकता है। यहां हॉस्टल भी अवेलेबल है, जहां का फीडबैक भी हमें ओके ओके मिला। कैफेटेरिया, फूड कोर्ट जैसे सुविधाएं भी यहां उपलब्ध है। स्पोर्ट्स की बात करें तो यहां हर स्पोर्ट्स जैसे basketball, volleyball, football, table tennis, cricket, badminton के लिए फैसिलिटीज एंड प्लेग्राउंड मौजूद है। तो अब बात करते हैं कॉलेज के अप्रूवल्स की, तो SGT University यूजीसी और एआईसीटीई से अप्रूव्ड है। इसके अलावा भी कई सारे अप्रूवल्स यूनिवर्सिटी के पास अवेलेबल है। और अगर कोर्सेज की बात करें तो लगभग 160 कोर्सेज कॉलेज ऑफर करता है, जैसे कि technical courses, medical courses, law courses, mass communication and much more. इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट देना होगा। कुछ कोर्सेज में डायरेक्ट एडमिशन भी अवेलेबल है। अगर बात करें बीटेक में एडमिशन लेने की तो जेईई मेंस की रैंकिंग के बेसिस पे भी आप यहां एडमिशन ले सकते हैं। और एंट्रेंस अपीयर करने के लिए आपको ट्वेल्थ में कितनी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट है वो जानने के लिए आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस कॉलेज में करीबन 25% सीट्स हरियाणा डोमिसाइल के लिए और 10% रिजर्व कैटेगरी के लिए जो सीट्स हैं वो रिजर्व्ड हैं। सो अब बारी आती है SGT University फैकल्टी की। तो यहां की फैकल्टी बच्चों के रिव्यूज के अकॉर्डिंग नॉलेजेबल और क्वालिफाइड होने के साथ-साथ काफी हेल्पफुल भी है। हम्म, ये तो बच्चों के लिए काफी अच्छा है एंड I am sure यहां बच्चे अपनी फैकल्टी से काफी नॉलेज लेते होंगे। मेल फैकल्टी का रेशो फीमेल फैकल्टी से थोड़ा ज्यादा है, so overall faculty is good. So अब देखते हैं यहां एडमिशन लेने के बाद हमें क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज मिलती है। कॉलेज में इंटरनेशनल टाई अप्स है जहां आप सेमेस्टर एक्सचेंज करने का प्लान कर सकते हो। कॉलेज का अपना हॉस्पिटल भी है जहां मेडिकल स्टूडेंट्स को जॉब्स एंड इंटर्नशिप प्रोवाइड की जाती है। साथ ही यहां एक अच्छा इंक्यूबेटर भी है जहां स्टार्टअप्स को प्रमोट किया जाता है। इसके अपोजिट थोड़ी प्रॉब्लम्स की बात कर लेते हैं। सो कॉलेज एक रूरल एरिया में पड़ता है जहां आसपास मार्केट बहुत दूर पड़ती है। 75% अटेंडेंस इज मस्ट। कॉलेज में यूनिफॉर्म कोड भी है जो आपको स्कूल वाली फीलिंग याद दिला देगी। कॉलेज में मेल स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ फीमेल स्टूडेंट से ज्यादा है। तो अब बात करते हैं इस कॉलेज के फेस्ट की। सो यहां हर साल कॉलेज का कल्चरल फेस्ट होता है। होली, दिवाली जैसे फेस्टिवल्स काफी धूमधाम से मनाए जाते हैं। यहां बाकी रही बात सेलिब्रिटीज की, तो यहां शाहरुख खान, अनुष्का शर्मा, रणबीर कपूर जैसे एक्टर्स अपनी मूवीज की प्रमोशन के लिए आते रहते हैं।
चलिए अब इस कॉलेज का प्लेसमेंट देख लेते हैं। सो, इस कॉलेज में हाईएस्ट पैकेज 10 लाख रुपए का और एवरेज पैकेज 4 लाख के करीब गया था, बट इससे ज्यादा कोई और इंफॉर्मेशन वेबसाइट पे नहीं मिली। कुछ बच्चों के रिव्यूज देखें तो वो थोड़ा प्लेसमेंट्स को लेकर के नाखुश हैं और कुछ बच्चे प्लेसमेंट से सेटिस्फाइड भी हैं। सो, बाकी यार आप पे ही डिपेंड करता है कि जैसे आप अपनी मेहनत करोगे, हार्ड वर्क करोगे, एक्स्ट्रा करिकुलर चीजों के अंदर पार्टिसिपेट करके अपनी पर्सनालिटी इनहेंस करोगे तो डेफिनेटली प्लेसमेंट्स आपको जरूर मिल पाएंगी। बाकी मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए तो कॉलेज का हॉस्पिटल ही है जॉब देने के लिए ओवरऑल। सो हम कहना चाहेंगे कि प्लेसमेंट्स एवरेज की श्रेणी में आते हैं। बाकी Amazon, Infosys, Naukri dot com, TCS, Oracle और बहुत सी कंपनीज कॉलेज आती है रिक्रूटमेंट के लिए। Last but not the least, आइए देखते हैं इन सब फैसिलिटीज देने का कॉलेज आपसे कितना चार्ज लेता है। बीटेक में करीबन 1,93,000 के आसपास फीस रहेगी। एमबीए के लिए 2,63,000 रुपीस, एमटेक के लिए 92,500, बीबीए के लिए 1,63,000 एंड इसी तरीके से अलग-अलग कोर्सेज की अलग-अलग फीस। इस कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर थोड़ा ज्यादा है, बट इस फीस को आप कैसे जस्टिफाई कर पाते हैं, it's totally up to you. Scholarship देखते हैं तो ये कॉलेज काफी अच्छी स्कॉलरशिप देता है। अगर आपकी ट्वेल्थ में 90% एंड अबव है तो 75% तक ट्यूशन फीस वेव ऑफ हो जाएगी। 75% अटेंडेंस पे 50% एंड 60% पे 25% की स्कॉलरशिप आपको मिलेगी कॉलेज के जरिए। 5% एक्स्ट्रा स्कॉलरशिप है उन गर्ल्स के लिए जो नॉन मेडिकल कोर्सेज लेना चाहते हैं। कॉलेज स्टाफ का अगर कोई बच्चा एडमिशन लेना चाहे तो 25 टू 35% तक tuition fees scholarship waive off कर देता है कॉलेज। बाकी रिजर्व कैटेगरी के लिए भी कॉलेज स्कॉलरशिप प्रोवाइड करता है, बट स्कॉलरशिप मेंटेन रखने के लिए आपको 80% अटेंडेंस के साथ ऑल क्लियर एग्जाम करना होगा विद 75% मार्क्स। ये थोड़ी टफ सिचुएशन हो गई कॉलेज की तरफ से बच्चों के लिए। तो फाइनली आते हैं इस कॉलेज में किस बच्चे को एडमिशन लेना चाहिए और कौन बच्चा जरा दूर रहे। सो दोस्तों, यहां दोनों ही टाइप के एडमिशन ले सकते हैं बच्चे। अगर आप मेहनत करने के लिए तैयार हो तो कॉलेज आपकी पूरी तरह मदद करेगा। जो बच्चे मेडिकल कोर्सेज ऑप्ट करना चाहते हैं तो से yes to this college, क्योंकि ये कॉलेज आपको पढ़ाई के साथ-साथ प्लेसमेंट के स्कोप्स भी देगा। अगर आप कॉलेज की फीस अफोर्ड कर सकते हो तो ये दिल्ली एनसीआर में आपको पढ़ाने वाला एक अच्छा ऑप्शन साबित हो सकता है। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लेता हूं। I hope मेरी इस वीडियो से पूरी तरह आपको मदद मिली होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करना ना भूलें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने कलीग्स के साथ, और मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरीके की इंटरेस्टिंग वीडियोस को पाने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि हर लेटेस्ट वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। सो, इस वीडियो से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, वरना स्क्रीन पे दिए गए इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट www.colleges18.com पे भी आकर हमसे बात कर सकते हैं। Thanks for watching my video.